इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Calzem Capsule एक विशेष आहार अनुपूरक है जो तीन प्रमुख अवयवों कैल्शियम कार्बोनेट आईपी यानी कि मौलिक कैल्शियम के बराबर, कैल्सिट्रियोल आईपी और जिंक यानी कि जिंक सल्फेट आईपी के रूप में के लाभों को जोड़ता है। ये तत्व हड्डियों के स्वास्थ्य का समर्थन करने, कैल्शियम अवशोषण को बढ़ावा देने और समग्र कल्याण को बढ़ाने के लिए सहक्रियात्मक रूप से काम करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, हड्डियों का बेहतर स्वास्थ्य। Calzem Capsule में कैल्शियम, कैल्सिट्रियोल और जिंक का संयोजन मजबूत और स्वस्थ हड्डियों के विकास और रखरखाव में सहायता करता है। ये ऑस्टियोपोरोसिस की रोकथाम में सहायता करता है, फ्रैक्चर के जोखिम को कम करता है और हड्डियों के खनिजकरण को बढ़ावा देता है। दो, बेहतर कैल्शियम अवशोषण। कैल्सिट्रियोल शरीर में कैल्शियम के अवशोषण और उपयोग को अनुकूलित करने में मदद करता है। Calzem Capsule में कैल्सिट्रियोल आईपी को शामिल करने से ये सुनिश्चित होता है कि पूरक में मौजूद कैल्शियम कुशलता से अवशोषित हो जाता है, जिससे शरीर में कैल्शियम का समग्र स्तर बेहतर हो जाता है। तीन, प्रतिरक्षा समर्थन। जिंक अपने प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले गुणों के लिए जाना जाता है। जिंक सल्फेट आईपी को शामिल करके Calzem Capsule एक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली में योगदान देता है, जो समग्र कल्याण के लिए आवश्यक है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।